आज Samad's Kitchen में बन रहा है मटन का बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी। Welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने आधा किलो मटन लिया है बोन्स के साथ और इसको धो करके साफ़ कर लिया अच्छी तरह से। यहाँ पर है आ, उसकी आधी प्याज यानी कि 250 ग्राम प्याज जिसको हमें रफली चॉप कर लेना है। तो यहाँ पर प्याज कट गई है और अब इनको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, यानी कि दो जगह आधा आधा कर लेना है। तो ये प्याज भी अलग हो गई और एक को भी हम इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो बॉल में मटन है उसमें डाल देंगे और इसको किनारे रखेंगे। आगे तैयारी करेंगे। यहाँ पे ग्रीन चटनी बनाना है जिसके लिए मैंने अदरक ली है। तो अदरक के दो तीन बड़े पीस हैं और दस बारह लहसुन की कलियाँ हैं, चार हरी मिर्च हैं और हरा धनिया है जिसको डंठल के साथ लिया है और आधा चम्मच नमक डाला है और इसको दरदरा सा हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर हमारा ये हरा मसाला तैयार हो गया है और अब इसी मसाले को डाल देंगे मटन में जिसमें हमने प्याज डाल के रखा था। सारा मसाला इसमें गया। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च, दो चम्मच भुना हुआ धनिया पाउडर है और यहाँ पर है आधी चम्मच हल्दी और दही है आधा कप। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देंगे। तो सब चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो गई। अब इसको मैरिनेट करने के लिए रखेंगे ढक कर के कम से कम एक घंटा। आप चाहें तो इसको दो तीन घंटे के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं। और जल्दी से मुझे बताइए आप वीडियो कहाँ से, किस सिटी से, किस शहर से देख रहे हैं। मटन हमारा मैरिनेट हो गया। अब यहाँ पर मैंने एक मिट्टी की हांडी ली है जिसमें दो चम्मच सरसों के तेल को गर्म किया है।
वाले लोग तेज़पात डालते हैं, हम भी डालते तेज़पात पहले बनाने के लिए तेज़पात फिर बच्चे।
तेल इतना गर्म हो गया कि जिसमें धुआं निकलने लगा। डाला एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन छोटे तेज़ पत्ते और दो छोटे से टुकड़े हैं जावित्री के दो और साथ में है इलायची और लौंग। तो चार इलायची, तीन लौंगे, आधा चम्मच ज़ीरा और आधा चम्मच मोटी सौंफ। थोड़ी देर इनको फ्राई होने देंगे, अच्छी सी खुशबू आने लग जाए तब इसमें डाल देंगे अपना प्याज जो हमने आधी बचा करके रखी थी। तो आधी कच्ची प्याज पड़ी है और आधी हम फ्राई करके डालेंगे मटन में। इससे बढ़िया सा टेस्ट आता है। और प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब मटन जो मैरिनेट कर रख के रखा है उसको डाल देंगे। तो सारा मैरिनेट किया हुआ मटन इसमें चला गया है और अब हम इसको हाई फ्लेम पर भूनेंगे।
अब डाल देंगे इसमें नमक आधा चम्मच, क्योंकि नमक हम ऑलरेडी डाल रखे हैं तो उस चीज़ का ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर 10 मिनट तक इसको हमें अच्छी तरह से मटन को तेज़ आंच पर भूनना है। तो अब डाल देंगे एक चम्मच छोटा घी, इससे बढ़िया फ्लेवर आएगा मटन में। मिलाइए अच्छी तरह से और हमें इसको हाई फ्लेम पर भूनते रहना है। तो यहाँ पे काफ़ी सारा मटन का पानी रिलीज़ होगा, दही और सारी चीज़ों का। और ये देख लीजिए प्याज भी थोड़ी गली हुई दिखाई देगी भुनने के बाद। और यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा सूखी लाल मिर्च, देखने में भी अच्छा लगता है और उसमें थोड़ी सी तेज़ी भी आ जाती है। तो ये ऑप्शनल है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं इसको। और अब डाल देंगे पानी। तो एक कप पानी डाल करके इसको हम ढक करके रखेंगे करीब 40 से लेकर 50 मिनट तक इसको गलने के लिए। गैस को धीमा करेंगे और बीच में चेक कर लेंगे ज़रूर से कि कहीं मटन नीचे से जलने लग जाए। तो यहाँ पर 40 मिनट हो गए हैं, ढक्कन खोला मैंने, डाला अब इसमें आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच रंग वाली मिर्च है ये, देगी मिर्च। और इसको जो है तो अब पानी को हमें सुखा लेना है। तो थोड़ी सी थिक ग्रेवी करेंगे और चार पाँच मिनट तक इसको भूनेंगे इसी तरह से। अब थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और मिला देंगे, एक मिनट तक और पकाएंगे और गैस को बंद करेंगे। गैस बंद करने के बाद इसको हम ढक करके रखेंगे जिससे सारा इसका ऑयल और घी सब सरफेस पर आ जाए। तो ये देखिए हांडी में काफ़ी टेम्परेचर होता है, गैस बंद होने के बाद भी अभी भी ये पकता हुआ दिख रहा है। थोड़ा ठंडा हो जाने देंगे फिर इसको खोलेंगे। ये देखिए यहाँ पर सारा ऑयल ऊपर आ गया है और ये हमारा handi matan बहुत ही टेस्टी सा बनकर तैयार हो गया है और बड़ी आसानी से। बस थोड़ा सा पेशेंस चाहिए इसमें और ये बन जाएगा आपका संडे स्पेशल मटन हांडी। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। चैनल पर और भी बहुत सारी मटन की रेसिपीज़ हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। फॉलो कर लीजिए Samad's Kitchen को। Keep watching Samad's Kitchen. Thank you.